Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपके लिए dhoti salwar के साथ की बहुत ही प्यारी कुर्ती लेकर आए हैं और ये कुर्ती हम सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे बना रहे हैं और ये उस salwar के साथ की कुर्ती है जो हमने कुछ दिन पहले new स्टाइल की dhoti salwar अपलोड की थी। तो यहाँ पे हमने कुर्ती बनाने के लिए टू मीटर फैब्रिक ली है और हमने इसे एक बार अर्ज में फ़ोल्ड किया। आप देख सकती हैं मैंने पूरे कपड़े को एक बार अर्ज में फ़ोल्ड किया है और इसके बाद अब हमें इसे दोबारा से फ़ोल्ड करना है। तो पहले तो हमने इस पूरे कपड़े को ही अर्ज में फ़ोल्ड किया है, अब हम इसे दोबारा से फ़ोल्ड कर रहे हैं। तो इस तरह कपड़े को हमें फुल लेयर में फ़ोल्ड करना है और मैंने कपड़े को फुल लेयर में फ़ोल्ड किया है। ये बंद साइड है कपड़े की और ये साइड खुली हुई है। बंद साइड की तरफ से हम शोल्डर की ड्राफ्टिंग करेंगे। तो हम यहाँ से शोल्डर की ड्राफ्टिंग करेंगे। पहले मैं आपको लेंथ बता देती हूँ। कुर्ती की लेंथ मैंने थर्टी एट इंच ली है और ये हमारी थर्टी सेवन इंच की सिलके तैयार होगी। सिर्फ हमने फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए वन इंच ऐड किया है। बंद साइड की तरफ से अब हमें शोल्डर की ड्राफ्टिंग करनी है। तो यहाँ पे हम शोल्डर सेवन इंच ले रहे हैं, तो हमें सेवन इंच पे एक मार्क करना है। इसके बाद अब हमें आर्म होल्स की लेंथ लेनी है। तो आर्म होल्स की लेंथ भी मैं सेवन इंच ही रख रही हूँ। तो सेवन इंच तक हमें ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है और इसके बाद इस लाइन को हमें ऐसे सीधा करना है। अब हमें चौड़ाई का फोर्थ लेना है। तो चौड़ाई हमारी फोर्टी है, तो फोर्थ हुआ टेन इंच। तो यहाँ पे हमें टेन इंच पे एक मार्क करना है। आपकी जो भी चौड़ाई हो आप उसका फोर्थ लें। तो मैं यहाँ पे टेन इंच पे मार्क कर रही हूँ, वन एंड हाफ इंच मैं मार्जिन के लिए ऐड कर रही हूँ। इसके बाद अब हमें कमर की ड्राफ्टिंग करनी है। आर्म हॉल से जो हम मार्क करेंगे वो हम एट इंच पे करेंगे, क्योंकि चौड़ाई अधिक है तो हम एट इंच पे मार्क कर रहे हैं। कमर की ड्राफ्टिंग का चौड़ाई कम हो तो आप सेवन इंच पे करें। अब हमें यहाँ पे कमर का फोर्थ लेना है। कमर है थर्टी सिक्स इंच, तो फोर्थ हुआ नाइन इंच। तो यहाँ पे हम नाइन इंच पे मार्क करेंगे। इसके बाद वन एंड हाफ इंच हमें मार्जिन के लिए ऐड करना है और इन लाइनों को हमें आर्म होल्स की तरफ ड्रॉ करना है। तो इस तरह हम आर्म होल्स की तरफ ये लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, जो मेथड मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इस मेथड से आप हर साइज़ की ये कुर्ती बना सकती हैं। इसके बाद अब हम आर्म होल से जो दूसरा मार्क करेंगे वो हम हिप मेजरमेंट के लिए करेंगे। तो यहाँ पे हमें इंची टेप को रखना है और सेकंड मार्क हम थर्टीन इंच पे करेंगे। ये हम हिप मेजरमेंट के लिए कर रहे हैं।
हिप मेज़रमेंट है फोर्टी टू इंच तो फोर्थ हुआ टेन एंड हाफ़ इंच। तो यहाँ पे हम टेन एंड हाफ़ इंच पे मार्क करेंगे और वन एंड हाफ़ इंच यहाँ हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। और इसके बाद इन लाइनों को हमें ऐसे यहाँ पे मिलाना है। और फ्रेंड्स, जो मेथड हम आज आपके लिए लेकर आए हैं ये बहुत ही आसान है और फिर भी यदि आपको समझने में कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकती हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने ये लाइन ड्रॉ की है। इसके बाद हिप मेज़रमेंट से हम इसे ऐसे सीधा नहीं करेंगे जैसे हम नॉर्मली कुर्ती बनाते हैं। हम इसे कमर का जो मेज़रमेंट है यहाँ पे हमें इंची टेप को रखना है और लास्ट तक हमें ऐसे तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। ये हम जो घेर है फुल रख रहे हैं तो हम कमर पर इंची टेप को रखेंगे कमर मेज़रमेंट पर और ऐसे हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। और फ्रेंड्स, यदि आप इस कुर्ती के चाक फोल्ड करना चाहती हैं, खुले रखना चाहती हैं, तो आप इसे हिप मेज़रमेंट से तिरछा करें। इसके बाद अब हमें हिप मेज़रमेंट वाली लाइन को ऐसे सीधा ड्रॉ करना है, क्योंकि जो हम फ्रंट लुक देने वाले हैं फ्रंट पीस पर, वो हम इसी मेज़रमेंट से देंगे। तो यहाँ पे हमने हिप मेज़रमेंट पर ये लाइन सीधी ड्रॉ की है। और इसके बाद यदि आप इसे ज़्यादा लो रखना चाहती हैं फ्रंट से तो two inch, four inch, six inch तक आप मार्क कर सकती हैं। तो मैं यहाँ पे सिक्स इंच पे मार्क कर रही हूँ। यदि आप इसे और भी लो रखना चाहती हैं फ्रंट से तो आप टू इंच पे मार्क कर सकती हैं। इसके बाद इस कोने से हमें टू इंच पे मार्क करना है। ये मार्क हम मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग करते हैं, क्योंकि हमने वन एंड हाफ इंच सिलाई के लिए ऐड किया है और हाफ इंच ये फोल्ड होगा, तो इसलिए हमने टू इंच पे यहाँ पे मार्क किया है। और अब हम ये गोलाई कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये जो हमने आपको ड्राफ्टिंग बताई है ये इसमें इम्पोर्टेंट है, आप इस बात का ध्यान रखें कि जो हमने हिप मेज़रमेंट की लाइन से ऐसे ये गोलाई की है, आप इस गोलाई को हिप मेज़रमेंट की लाइन से भी ड्रॉ कर सकती हैं और या फिर आप टू या फोर इंच पर भी ये ड्रॉ कर सकती हैं। इस पीस को हमें लो रखना है। और अब हम आर्म होल्स की आपको ड्राफ्टिंग करना बता रहे हैं। आर्म होल्स की लेंथ है सेवन इंच, तो सेंटर हुआ थ्री एंड हाफ इंच पे हमने एक मार्क किया है। यहाँ पे हम वन एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे और गोलाई करेंगे। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। इसके बाद अब हम फ्रंट आर्म होल्स की आपको ड्राफ्टिंग करना बता रहे हैं। जो मार्क हमने थ्री एंड हाफ इंच पे किया है, हाफ इंच हम गले की तरफ मार्क करेंगे और हाफ इंच हमें इस लाइन से यहाँ पे मार्क करना है। सेंटर वाले मार्क को शोल्डर की तरफ मिलाएंगे और फिर हम गोलाई करेंगे। ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। इसके बाद अब हम आपको गले की ड्राफ्टिंग करना बताएंगे। तो यहाँ पे हम गले की चौड़ाई टू एंड हाफ इंच ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमें वन साइड की तरफ इंची टेप को रखना है, टू एंड हाफ इंच पे हमें मार्क करना है।
इसके बाद जो गले की लेंथ है वो हम सेवन इंच ले रहे हैं। सेवन इंच तक हमें ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है और फिर हमें ऐसे बॉक्स बनाना है और यहाँ पे हमें हाफ़ इंच पे गोलाई करनी है। और फ्रेंड्स, मैं बैक और फ्रंट गले बराबर रख रही हूँ तो साथ में ही मैंने ड्राफ्टिंग की है। इसके बाद एक मार्क हम आर्म होल्स की तरफ करेंगे हाफ इंच पे और गले की तरफ हम इसे ऐसे तिरछा करेंगे। गले से आर्म होल्स की तरफ हम हाफ इंच डाउन करते हैं। और यदि आप फ्रेंड्स बैक गला डीप रखना चाहती हैं तो आप अलग से ड्राफ्टिंग कर सकती हैं। अब हम cutting कर रहे हैं। सबसे पहले हम दोनों गले साथ में ही कट करेंगे क्योंकि हम बैक और फ्रंट गले बराबर रख रहे हैं। फिर हमें शोल्डर की तरफ से cutting करनी है, फिर बैक आर्म होल्स की cutting करनी है। इसके बाद हमें इसे साइड से कट करना है। तो यहाँ पे हमने इसे साइड से लास्ट तक कट किया है। और अब हमें एक पीस को अलग करना है जो हमारा बैक पीस होगा। फ्रंट पीस को हमें अच्छे से फोल्ड करके रखना है और फ्रंट आर्म होल्स की cutting करनी है। फ्रंट आर्म होल्स की cutting के बाद जो हमने फ्रंट लुक दी थी इस पीस में, अब हमें फ्रंट पीस की cutting करनी है। और फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हम कोने की गोलाई करते थे वो हम नहीं करेंगे। ये कोने हमारे दोनों साइड से हाई रहेंगे और सेंटर से ये कुर्ती हमारी लो रहेगी। तो इस तरह हमने इसकी cutting की है और अब हम आपको इसकी सिलाई करने का तरीका बताएंगे। फ्रेंड्स, यदि आप इसमें बाजू लगाना चाहती हैं तो मैंने चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखी है, आप वहां से देख सकती हैं। तो यहाँ पे हमारी जो ये कुर्ती है cutting हो गई है। अब हम आपको इसे सिलना बता रहे हैं। सबसे पहले हमें गला बनाना है। गला मैंने यहाँ पे बना लिया है। गले की वीडियो मैंने चैनल पर पहले से अपलोड कर रखी है, आप वहाँ से देख सकती हैं। तो यहाँ पे हमने गला बना लिया है। इसके बाद हमें इसे बॉटम पार्ट से फोल्ड करना है। ये हमारा फ्रंट पीस है और हम यहाँ पे इसे बॉटम पार्ट से फोल्ड करेंगे। और फ्रेंड्स, जो भी सर्कल ड्रेस हो या गोलाई वाली ड्रेस हो तो यहाँ से हम इसे कम ही फोल्ड करते हैं। इसे फिनिशिंग बहुत अच्छे से आती है। यदि आप इसे अधिक फोल्ड करोगी तो फिनिशिंग नहीं आएगी, इसमें झोल आएगा। तो ध्यान रखें इसे सिर्फ हाफ इंच के करीब ही आप फोल्ड करें। तो यहाँ पे हम इसे फोल्ड कर रहे हैं, हम इसे हाफ इंच ही फोल्ड कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, फोल्ड करते टाइम एक बात हमेशा ध्यान में रखें, जितना कपड़ा आपने शुरुआत में फोल्ड किया है उतना ही आप लास्ट तक फोल्ड करें, तो इससे फिनिशिंग बहुत अच्छे से आती है। तो यहाँ पे हमने इसे फोल्ड कर लिया है। और फ्रेंड्स, आप यहाँ पे पाइपिंग भी लगा सकती हैं और आप इसमें पम-पम वाली लेस भी लगा सकती हैं। मैंने इसे सिंपल ही रखा है, आप इसे बहुत तरह से डिज़ाइन कर सकती हैं। अब हमने फ्रंट पीस आपको तैयार करना बताया है, सेम ऐसे ही हमने बैक पीस भी तैयार कर लिया है। पहले हमने बैक पीस का गला बनाया है और फिर हमने हाफ इंच के करीब इसे बॉटम पार्ट से फोल्ड किया है।
बैक पीस में भी आप पम पम वाली लेस लगा सकती हैं। फ्रंट पीस को हमें सीधा रखना है और बैक पीस को हमें ऐसे बैक साइड की तरफ से रखना है। सबसे पहले हमें शोल्डर पर सिलाई लगानी है। शोल्डर पर सिलाई लगाने के बाद आप आर्म होल्स बना लें। यदि यहाँ पे आप बाजू लगाना चाहती हैं तो बाजू भी लगा सकती हैं। मैंने चैनल पर वीडियो अपलोड कर रखी है, आप वहाँ से देख सकती हैं। तो यहाँ पे हमने शोल्डर पे सिलाई लगा ली है और आर्म होल्स पे हमने पाइपिंग रख ली है। इसके बाद अब हम साइड में सिलाई लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, साइड में हम मेजरमेंट के अकॉर्डिंग सिलाई लगाएंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पे हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं, यदि आप इस कुर्ती के जो चाक होते हैं आप खुले रखना चाहती हैं तो आप हिप मेजरमेंट तक सिलाई लगाएं। इसके बाद आप इसके चाक फोल्ड कर सकती हैं दोनों साइड से, इससे और भी प्यारी लुक आएगी। मैंने इस कुर्ती में शोल्डर से बॉटम पार्ट तक सिलाई लगाई है। मैंने इसमें और भी नई लुक दी है। यदि आप इसके चाक फोल्ड करना चाहती हैं तो आप हिप मेजरमेंट तक सिलाई लगा के चाक फोल्ड कर सकती हैं। dhoti salwar की कुर्ती में उस कुर्ती के चाक फोल्ड हैं तो आप इसकी चाक फोल्ड कर सकती हैं। फ्रेंड्स, हमारी जो ये कुर्ती है सिलकर कंप्लीट हो गई है, बहुत प्यारी लुक आई है। यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके भी बताएं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।